महाराष्ट्र में पिछले एक महीने से जारी सियासी ड्रामा थमने का नाम नहीं ले रहा है और ये मामला दिन पर दिन पेचीदा होता जा रहा है। जहां एक तरफ मामला कोर्ट में चल रहा है तो वहीं दोनों तरफ से जुबानी जंग भी तेज हो गई है। अब इस बीच आज फिर से इस मामले में Supreme Court में सुनवाई हुई, तो क्या कुछ हुआ सुनवाई के दौरान, देखिए खास रिपोर्ट में।
बीजेपी की सेंधमारी के कारण उद्धव को सत्ता गंवानी पड़ी और अब महाराष्ट्र में शिंदे की सरकार है। बीजेपी का दावा है कि ये बीजेपी और शिवसेना के गठबंधन की सरकार है, जबकि शिवसेना Eknath Shinde को शिवसैनिक ही नहीं मानते हैं। और उद्धव गुट का कहना है कि शिंदे बीजेपी के सीएम हैं, शिवसेना के नहीं। यानी सत्ता जाने के बाद शिवसेना पर वर्चस्व की लड़ाई तेज हो गई है। ये लड़ाई तो चल ही रही है, वहीं दूसरी तरफ बागी विधायकों को अयोग्य ठहराने का मामला Supreme Court में चल रहा है और आज इस मामले में एक बार फिर सुनवाई हुई। शिवसेना के 16 विधायकों की अयोग्यता और Eknath Shinde के शपथ ग्रहण को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर Supreme Court में आज जोरदार बहस देखने को मिली। हालांकि Supreme Court ने आज कोई भी आदेश देने से इनकार करते हुए 1 August को अगली सुनवाई का फैसला लिया है। इसके साथ ही कोर्ट ने सुनवाई के दौरान शिंदे गुट के विधायकों को विधानसभा की कार्रवाई को सुरक्षित रखने का आदेश दिया है। इसके अलावा मामले में अब एक अलग बेंच का गठन भी किया जा सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि कोर्ट ने कहा हो सकता है ये मामला संविधान पीठ को सौंपने की जरूरत पड़े, हमें इस पर भी विचार करना चाहिए। वहीं कोर्ट में दोनों पक्षों ने अपनी अपनी दलीलें दी और कोर्ट ने दोनों की दलीलों को सुनकर अब मामले को 1 August के लिए टाल दिया है और अब अगली सुनवाई 1 August को होनी है, जिससे पहले दोनों पक्षों को हलफनामा भी दाखिल करना होगा। जहां इस मामले में कोर्ट में बहस चल रही है, वहीं कोर्ट के बाहर अब शिवसेना पर दावे की लड़ाई भी तेज हो गई है और अब Eknath Shinde ने शिवसेना पर भी अपना दावा कर दिया है। शिंदे गुट की ओर से इसको लेकर निर्वाचन आयोग को एक चिट्ठी भेजी गई है। उद्धव ठाकरे गुट इसको लेकर पहले ही चिट्ठी लिख चुका है। DB Live ki report.